स्मृति इरानी किसी मुद्दे पर बोलती है तो खुल कर बोलती है और देश भक्ती को लेकर तो कोई कोड का सर छोड़ती ही नहीं केंद्रि मानस संसाधन विकास मंतरी स्मृति रानी लखनों में थी और इंद्रा गांधी प्रतिष्ठान में आयोजद एक सभा में बोल रही थी इसमृती रानी ने इशारों इशारों में जेन्यू के मुद्दे पर जम कर बोला और सेक्षित और और सेक्षित के फर्क को भी बताया कि अगर हिंदुस्तान के टुकड़े करने का भाशन दिया गया नारा दिया गया तो क्या वहीं हिंदुस्तानियत की असली पहचान है अगर हिंदुस्तान को भारत को मा कहा गया तो क्या वो भगवा करण है अगर देश के टुकडे करने का नारा दिया गया तो क्या वो आधूनिक सिक्षा का परिचय है या देश को एक जुट रहकर प्रगती के पथ पर ले जाना भारतिये सिक्षा पद्धदी का सबसे बड़ा प्रमाड है सिक्षा पत्धदी के संदर्म में आधूनिक इस युग में जब चर्चा होती है तो लोग कहते हैं सिक्षित वो जिसके पास दिगरी अच्छी हो सिक्षित वो जिसके नाम के आगे या तु डॉक्टर लिखा हो या नाम के बार विये लेली लिखा हो सिक्षित वो जिसके पास अच्छी नौक्री है, बड़ी सैलरी है, अच्छा घर है, सैलरी की वरे से अच्छी गाड़ी है और ये सार इस विधाईं देखने के बाद एक अच्छा सा दामपत्य जीवन जो निश्चित करता है वही अच्छी सिक्षा है लेकिन आज अपने जीवन के एक अंच को छात्रों के बीच में बाड़ना चाहते हूँ यहां देख रही हूँ कई छात्राएं हमारे मंध्य में हैं यह इनका सौभाग्य है कि इनके माता पिता ने इन्हें ना सिर्फ जीवन का दान दिया बल्कि मा सरस्वती के आशिरवाद से ज्ञान भी दिया लेकिन कितनी बेटियां है ऐसी जो कभी आजाद हवा में सास नहीं लेती कितनी बेटियां है ऐसी जो कभी सूरज की रोश्नी नहीं देखती जो मा की कोख में ही मारी जाती तो वहीं स्मृति जब बोल रही थी तो एक बार लाइट भी चली गई और माईक ने भी काम करना बंद कर दिया लाइट जाने पर भी स्मृति ने यूपी सरकार पर जम कर चुटकिली ये बाते आज में आपके समक्ष इसलिए रख रहे हूं क्योंकि कारे शैली में गती आ रही है दिल्ली में लेकिन उत्तर प्रणेश में हम परिणाम कम देख रहे हैं अपने आप में ये भी एट सुखत संयोग है ये भी एक सुखत संयोग है कि जैसे ही बिजली गई मेरे मन में एक ही खयाल आया कि माना की अंधेरा की लेकिया चलाना काम मुझे लगा था कि चुनाओं के आसपास बंच से बिजली जाएगी और माइक को बंद किया जाएगा ये नहीं पता था कि इसका शंखनाद आज से ही हो जाएगा NMF News की रपोर्ट